हेलो स्टूडेंट, कैसे हो सब? बढ़िया। बोलो, चैप्टर नंबर वन कैसा चल रहा है? अच्छा चल रहा है ना? Relation and function. अब ये चैप्टर के अंदर लास्ट हमारा जो टॉपिक था बाइनरी ऑपरेशन, उसके बारे में हमने थोड़ा समझाया था आपको। उसके एक्सरसाइज 1.4 उसके फिफ्थ तक के क्वेश्चन हमने सॉल्व किए थे। मैं सोच रहा हूं कि आप लोगों ने मेरा वीडियो अच्छी तरह से देखा होगा। आप लोगों ने मेरी पे यहाँ से भेजी हुई पीडीएफ थी वो भी आप लोगों ने बहुत अच्छी तरह से देख, एक बार या दो बार या तीन बार आपने अपने नोटबुक के अंदर लिख के उसकी प्रैक्टिस भी बहुत अच्छी तरह से की होगी, ऐसा मैं सपोज करता हूँ। मेरा सपोजिशन शायद गलत नहीं होगा, बराबर। तो हम एक्सरसाइज 1.4 के अंदर तीन टाइप के सम की बात की थी। पहले तो आपको जो ऑपरेशन दिया गया है वो ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं वो वेरीफाई करने का, वो ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं वो वेरीफाई हो जाने के बाद कॉम्पिटिटिव लॉ और एसोसिएटिव लॉ के सम देखे थे। तो उसमें हम चलो बच्चे लोग आगे जाते और ऑपरेशन टेबल के बारे में मैंने समझाया था, दो क्वेश्चन लास्ट के ऑपरेशन टेबल के थे। चलो अब क्वेश्चन नंबर सिक्स से शुरुआत करते हैं। Question number six is a let star be binary operation on N given that given by binary operation है वो एन पर है, given by A star B is equal to A star B is equal to LCM of A and B. Find, उसके अंदर पांच क्वेश्चन है, अलग अलग टाइप के फाइव क्वेश्चन है। कि पहला क्वेश्चन है वैल्यू निकालनी है फाइव स्टार सेवन और ट्वेंटी स्टार सिक्सटीन, उसकी वैल्यू निकालनी है। अब आपका जो ऑपरेशन है वो इस तरह से है, यहां पे star is a binary operation on N. Operation क्या है तो A star B is equal to LCM of A and B, यानी ए एंड बी का एलसीएम है। ए एंड बी का क्या है, एलसीएम है। तो यहां पे अब फाइव एंड सेवन है, तो LCM of five and seven, तो फाइव और सेवन का एलसीएम क्या होता है थर्टी फाइव। एलसीएम तो निकालना आपको आता ही है बच्चे लोग। उसके बाद ट्वेंटी स्टार सिक्सटीन, यानी LCM of 20 and 16। तो 20 और 16 का एलसीएम कितना होता है? 80 होता है। चलो अब कम्यूटेटिव लॉ की बात करते हैं, यानी हमारा दूसरा जो क्वेश्चन है कि is star commutative, is star यानी कि ये ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन है, वो तो, जो ये बाइनरी ऑपरेशन है वो कम्यूटेटिव ऑपरेशन है, कम्यूटेटिव लॉ का सेटिस्फाई करता है कि नहीं करता है वो बताना है। <clears throat> तो अपनी तो वही मेथड है। तो टू स्टार थ्री यानी टू एंड थ्री का एलसीएम, एलसीएम ऑफ टू एंड थ्री तो सिक्स आता है। अब इंटरचेंज कर लेते हैं, थ्री स्टार टू तो थ्री और टू का एलसीएम वो भी सिक्स आएगा। ऑब्वियसली ये तो आप फाइव और टेन का एलसीएम निकालिए या टेन और फाइव का एलसीएम निकालिए, कोई भी दो नेचुरल नंबर को इंटरचेंज करके आप एलसीएम निकालेंगे तो वो तो वही का वही रहने वाला है, वो तो कोई चेंज होने वाला नहीं है, बराबर। यानी कि two star three is equal to three star two, that is A star B is equal to B star A. यानी कोई भी नेचुरल नंबर के लिए हम लिख सकते हैं for every A B belongs to N, therefore star is a commutative law, यानी कि स्टार है वो कम्यूटेटिव लॉ को सेटिस्फाई करता है। चलो थर्ड क्वेश्चन लेते हैं। थर्ड क्वेश्चन इस तरह से है का is star associative, is star associative, star associative law को सेटिस्फाई करता है। तो वही अपनी method two star three star four, तो थ्री और फोर का तो मैंने यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा है, तो थ्री और फोर का एलसीएम क्या होगा? ट्वेल्व, तो टू और ट्वेल्व का एलसीएम क्या हो जाएगा? ट्वेल्व ही होगा। अब मैं ब्रैकेट को इंटरचेंज कर रहा हूं, टू और थ्री को ब्रैकेट में रख रहा हूं, यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि मुझे टू एंड थ्री का मुझे एलसीएम निकालना है, तो टू और थ्री का एलसीएम सिक्स आता है। अब सिक्स स्टार फोर, तो सिक्स और फोर का एलसीएम तो ट्वेल्व आता है, यानी दोनों इक्वल हो गए। तो two star three star four is equal to two star three star four, therefore star is associative, यानी कि ये जो ऑपरेशन है वो एसोसिएटिव लॉ को सेटिस्फाई करता है। Fourth question, find the identity of star in N. अभी आइडेंटिटी वाली बात पहली बार आई, अभी तक के क्वेश्चन के अंदर सिर्फ कम्यूटेटिव और एसोसिएटिव की बात थी, अब ये आइडेंटिटी एलिमेंट निकालने की बात ये पहली बार आई है। तो क्या है आइडेंटिटी एलिमेंट, उसके लिए मैंने आपको थियरी में समझाया था, आगे की जो मैंने चैप्टर किया यानी कि 1.4 स्टार्ट किया उसके पहले मैंने समझाया था। तो आइडेंटिटी एलिमेंट को हम आइडेंटिटी एलिमेंट को हम ई सिंबल से डिनोटेड करते हैं। E is the identity element. A star E is equal to A and E star A is equal to A. तो ये कंडीशन जब सेटिस्फाई होती है तब E is identity element, यानी कि कोई भी ऑपरेशन का आइडेंटिटी एलिमेंट निकालने के लिए हम इसका यूज करेंगे। और जब आइडेंटिटी एलिमेंट मिलते हैं तभी हम इनवर्स फाइंड करते हैं। तो A star B is equal to E and B star A is equal to A. Therefore B is the inverse of element A, यानी कि बी है वो ए का इनवर्स है। लेकिन ये बात मैंने आपको आगे थियरी में बताई थी, बराबर। फिर से बता देता हूं कि small E is the identity element. सभी ऑपरेशन का आइडेंटिटी एलिमेंट अलग-अलग होता है, हर एक क्वेश्चन के अंदर आइडेंटिटी एलिमेंट अलग-अलग होते हैं। जैसे कि हम एडिशन की बात करें, आपको मालूम है कि फाइव प्लस जीरो फाइव ही होता है, सेवन प्लस जीरो सेवन ही होता है, या जीरो प्लस सेवन कीजिए तो भी सेवन आएगा। तो जीरो क्या है? Zero is the identity element. कौन से ऑपरेशन के लिए? एडिशन के लिए। तो zero is the identity element by addition operation, operation of addition. तो ये छोटी सी मैंने बात में, तो हर एक ऑपरेशन में आइडेंटिटी एलिमेंट अलग-अलग टाइप के होते हैं। तो हमारा ये जो क्वेश्चन है वो एलसीएम का है, हमारा ये जो क्वेश्चन है वो एलसीएम का है। तो ये ऑपरेशन का आपको आइडेंटिटी एलिमेंट निकालना है, तो वो क्या होगा? तो suppose E is the identity element of operation star, बराबर, A star E is equal to A, तो LCM of A and E is equal to A. तो ए एंड ई का एलसीएम ए ही आना चाहिए, यानी कि थ्री लो तो थ्री का आंसर थ्री ही आएगा, फाइव लेंगे तो भी आंसर फाइव आएगा। तो ई की जगह पे हम कौन सी वैल्यू पुट कर सकते हैं, तो उसका आंसर वही का वही आएगा। Obviously E is equal to one. यदि हम आइडेंटिटी एलिमेंट वन यहां पे चॉइस करेंगे तो वन का एलसीएम आप किसी के भी साथ लो, वन का एलसीएम फाइव के साथ करो तो भी फाइव आएगा, वन का एलसीएम सेवन के साथ करो तो भी सेवन आएगा। यानी one is the identity element of this operation, यानी ये ऑपरेशन का आइडेंटिटी एलिमेंट वन है।
उसके बाद फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, which element of N are invertible for the operation star, यानी ये ऑपरेशन का इन्वर्टेबल एलिमेंट कौन सा है। तो suppose B is the B is an invertible element of A, यानी कि A star B is equal to A, therefore LCM of A and B is equal to 1। तो आप सोचो कि ई तो 1 है, ई की जगह पे तो मैंने 1 रख दिया, तो ऐसे कौन से दो नंबर है कि उसका एलसीएम 1 ही आएगा। ए और बी की जगह पे मैं ऐसी कौन सी वैल्यू पुट करूं तो आंसर 1 ही आएगा, तो ऑब्वियसली 1 ही होगा ना। तो here only element A is equal to 1 and its inverse is 1। Only 1 ही ऐसा एलिमेंट है जिसका इसके साथ एलसीएम लेंगे तो वही का वही आता है, 1 का 1 ही आएगा, बराबर। यानी कि इसका आइडेंटिटी एलिमेंट भी 1 है और ओनली 1 का ही हम इनवर्स निकाल सकते हैं, बाकी कोई एलिमेंट का हम इनवर्स नहीं निकाल सकते हैं। तो ये इनवर्स और, अ, आइडेंटिटी एलिमेंट की बात आप लोगों ने पहली बार देखी और उसमें भी एलसीएम की बात आई थी, बराबर। तो ऐसे कौन से एलसीएम में आइडेंटिटी एलिमेंट 1 है, इतना ध्यान रखना, बराबर। एमसीक्यू के अंदर ये पूछ सकते हैं आपको, बराबर। चलो अब question number 7, is star defined on the set 1 2 3 4 5 by A star B, LCM of A and B a binary operation, justify your answer. तो बच्चे लोग ये जो क्वेश्चन नंबर 7 वो कौन से पर है, पूरे नंबरों की बात नहीं की है, उसने सिर्फ 1 2 3 4 5 उसका ही सेट बनाया है। तो A is equal to 1 2 3 4 5 उसके पर ही ये ऑपरेशन है, operation star A cross A to A। तो अब आपको वेरीफाई करना है कि ये ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं है, ये ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन है कि नहीं है वो वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई हम कैसे करते थे, तो ए में से कोई भी दो वैल्यू ले लेते, यानी closure property, closure property satisfy होती है कि नहीं होती है वो हम देखते हैं। तो suppose 2 is belongs to A and 5 is also belongs to A, तो 2 star 5 that is LCM of 2 and 5। तो 2 और 5 का एलसीएम क्या आएगा बच्चे लोग, टू और फाइव का एलसीएम तो टेन आता है, लेकिन टेन है वो ए के अंदर तो नहीं है। Ten it is not belongs to A, यानी कि टू और फाइव के बीच में ऑपरेशन करने से उसका आंसर वही के वही सेट में नहीं आता है, वही सेट में आना चाहिए। आपने ये दो एलिमेंट किसमें से लिया? ए में से लिया, तो इन दोनों के बीच में ऑपरेशन करने से उसका आंसर वही सेट में आना चाहिए, लेकिन नहीं आता है। Therefore star is not a binary operation, यानी कि ये ऑपरेशन बाइनरी ऑपरेशन नहीं है। चलो आगे का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। Let star be the binary operation on N, defined, define by, किस तरह से बाइनरी ऑपरेशन डिफाइन करके दिया है? A star B is equal to H C F of A and B. कौन सा ऑपरेशन है? एच सी एफ का है। आगे हमने अभी बात की थी वो एल सी एम का था, ये एच सी एफ का है, कोई बात नहीं। Is commutative, is star associative, does there exist identity for the binary operation on N? यानी कि ये ऑपरेशन कम्यूटेटिव लॉ का सेटिस्फाई करता है कि नहीं करता है वो वेरीफाई कीजिए, एसोसिएटिव लॉ का वेरीफाई करता है कि नहीं करता है वो वेरीफाई कीजिए, और does there exist identity for the this binary operation on N, यानी ये ऑपरेशन पर ये जो बाइनरी ऑपरेशन उसका आइडेंटिटी एलिमेंट यदि मिलता है तो वो भी निकाल दीजिए। यानी तीन बात है ये क्वेश्चन में। एचसीएफ, एचसीएफ मालूम है ना भाई, highest common factor. Last lecture के अंदर मैंने आपको एलसीएम और एचसीएफ कैसे निकालते हैं वो बताया था, बराबर। तो आपको बच्चे लोग क्या करना है कि ये HCF of A and B ये ऑपरेशन कॉम्पिटिटिव है कि नहीं है वो वेरीफाई करना है सबसे पहले। देखो A star B is equal to H C F और ए एंड बी। सपोज मैंने टेन और ट्वेल्व लिया है, आपकी मर्जी, आप जो भी नंबर लेना चाहे वो ले सकते हो। टेन स्टार ट्वेल्व, तो H C F of ten and twelve, तो दस और ट्वेल्व का एलसीएम क्या है, एच सी एफ क्या आएगा, टू आएगा, एच सी एफ मालूम है ना। ट्वेल्व स्टार टेन, तो H C F of twelve and ten, twelve और टेन का एच सी एफ भी टू आएगा, दोनों का आंसर इक्वल आता है। यानी कि A star B is equal to B star A for every A B belongs to N.
Therefore this operation is a commutative law, यानी स्टार is a commutative. अब एसोसिएटिव लॉ की बात करते हैं तो two star three star four, यहाँ पे ब्रैकेट किसका है, थ्री और फोर का ब्रैकेट है। थ्री और फोर का एलसीएम, अरे सॉरी एलसीएम नहीं एचसीएफ, थ्री और फोर का एचसीएफ क्या आएगा, वन आएगा। और टू स्टार वन यानी कि दो और वन का, टू एंड वन का एचसीएफ क्या होगा, वन ही होगा। अब मैं ब्रैकेट को इस तरह से करता हूं, टू स्टार थ्री स्टार फोर, तो टू एंड थ्री का एचसीएफ, टू एंड थ्री का एचसीएफ वन है, वन स्टार फोर और वन और फोर का एचसीएफ भी वन है, तो इन दोनों का आंसर कैसा है, इक्वल है। तो two star three star four is equal to star three star four, A star B star C is equal to A star B star C for every A B C belongs to N. Therefore star is an associative law. मालूम पड़ा बच्चे लोग कि स्टार है वो एसोसिएटिव लॉ को सेटिस्फाई करता है और कम्यूटेटिव लॉ को भी सेटिस्फाई करता है। अब रहा क्वेश्चन आइडेंटिटी एलिमेंट का, तो suppose E is an identity element of this operation, A star E is equal to A, यानी HCF of A and E is equal to A. अब सोचना आपको ये है कि ई की जगह पे मैं कौन सी वैल्यू पुट करूं तो आंसर वही का वही आएगा। ई की जगह पे वन पुट करता हूं तो आंसर ए का ए मिलना चाहिए, फाइव के लिए भी सही होना चाहिए, सिक्स के लिए भी सही होना चाहिए। एवरी नेचुरल नंबर के लिए A star E is equal to A होना चाहिए। तो but no element in N, ऐसा कोई एलिमेंट आपको नहीं मिलेगा कि A star E is equal to A हो जाए, बराबर। Therefore this operation star has no identity element, यानी कि ये ऑपरेशन का आपको आइडेंटिटी एलिमेंट नहीं मिलेगा। क्लियर बच्चे लोग? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एट, यानी क्वेश्चन नंबर एट था एचसीएफ का था, और उसके आगे का जो ये क्वेश्चन था वो एलसीएम का था। तो ध्यान रखना एलसीएम में आइडेंटिटी एलिमेंट वन होता है, एलसीएम में identity element E is equal to one होता है, जब भी एचसीएफ में, एचसीएफ में आइडेंटिटी एलिमेंट नहीं मिलता है, आइडेंटिटी एलिमेंट ही नहीं मिलता है तो इनवर्स की तो बात होगी नहीं एचसीएफ में।
और एलसीएम में आइडेंटिटी एलिमेंट वन है और वन का ही इनवर्स मिलता है, बाकी कोई एलिमेंट का इनवर्स नहीं मिलता है। ये ध्यान रखना आप, ये दोनों बातें, क्योंकि ये दोनों एमसीक्यू के बहुत बार ये लोग पूछते हैं कि एलसीएम और एचसीएफ का आइडेंटिटी एलिमेंट, बराबर। चलो अब मैं क्वेश्चन नंबर नाइन लेता हूं। तो बच्चे लोग क्वेश्चन नंबर नाइन और क्वेश्चन नंबर टेन दोनों एक ही क्वेश्चन एक है, लेकिन फाइंड करना दोनों में अलग अलग चीज है। तो मैं क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन दोनों साथ में ही लेता हूं। देखो क्वेश्चन नंबर नाइन इस तरह से कि let star be a binary operation on the set Q of rational number as follows. A star B is equal to A minus B. ऐसे आपके पास सिक्स ऑपरेशन है। Find which of the binary operation are commutative and which are associative. यानी कि इसमें से कौन सा ऑपरेशन कम्यूटेटिव लॉ और एसोसिएटिव लॉ को सेटिस्फाई करता है वो बताना है। और क्वेश्चन नंबर जो टेन है इसमें लिखा है so that none of operation given above as identity. यानी क्वेश्चन नंबर नाइन के अंदर जो भी बाइनरी ऑपरेशन है उसका आपको आइडेंटिटी एलिमेंट निकालना है। यानी क्वेश्चन नंबर नाइन और क्वेश्चन नंबर टेन के ऑपरेशन सेम है, लेकिन क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन के अंदर आपको कम्यूटेटिव और एसोसिएटिव लॉ बताना है और वही ऑपरेशन के लिए आपको आइडेंटिटी एलिमेंट बताना है, वो क्वेश्चन नंबर टेन है। तो मैं बच्चे लोग क्या करता हूँ, पहले क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन दोनों को कंबाइन करके ये पूरा सॉल्व करता हूँ। चलो तो पहले क्वेश्चन नंबर नाइन का ये पहला, A star B is equal to A minus B, तो टू स्टार थ्री, तो two minus three is equal to minus one. अब मैं थ्री स्टार टू करता हूं तो three minus two is equal to one, दोनों के आंसर अलग अलग आए भाई। तो two star three is not equal to three star two, that is A star B is not equal to B star A. और हमारा जो ऑपरेशन है वो क्यू पे है, यानी कि for every for every A B belongs to Q. Okay, therefore star is not a commutative, यानी स्टार है वो कम्यूटेटिव लॉ को सेटिस्फाई नहीं करता है। अब एसोसिएटिव लॉ लेते हैं, Two star three star four, यहाँ पे हमने ब्रैकेट किसमें डाला है, थ्री और फोर के अंदर। इन दोनों के बीच में ऑपरेशन करेंगे तो three minus four, three minus four का आंसर क्या आएगा, माइनस वन। तो टू स्टार माइनस वन, अब इन दोनों के बीच में मैं ऑपरेशन करता हूं तो टू माइनस माइनस वन यानी two plus one, two plus one three हो जाएगा। अब मैं ब्रैकेट को इस तरह से करता हूं, थ्री स्टार फोर था उसकी जगह पे टू स्टार थ्री, तो two star three star four, तो two minus three, two minus three that is minus one, minus one star four, तो इन दोनों के बीच में मैं ऑपरेशन करूंगा, माइनस वन माइनस फोर यानी माइनस फाइव। दोनों के आंसर अलग अलग है। Therefore 2 star 3 star 4 is not equal to 2 star 3 star 4. Therefore star is not associative, यानी कि ऑपरेशन एसोसिएटिव नहीं है। अब यही ऑपरेशन का मुझे आइडेंटिटी एलिमेंट निकालना है, यानी यही ऑपरेशन का मैं आइडेंटिटी एलिमेंट निकालता हूं। तो मैं सपोज करता हूं, suppose E is the identity element, suppose E is an identity element of star, यानी कि ये ऑपरेशन का आइडेंटिटी एलिमेंट E है। तो A star E is equal to A, तो A स्टार E यानी A minus E is equal to A, तो E is equal to zero हो जाएगा क्योंकि A सामने चला जाएगा, तो A minus A is equal to zero, therefore E is equal to zero. अब इसको मैं इंटरचेंज करता हूं, E star A is equal to A, तो A minus E is equal to A, A को सामने ले जाऊंगा तो E is equal to two A हो जाएगा। तो क्या हुआ बच्चे लोग, ये दोनों में आइडेंटिटी एलिमेंट अलग अलग मिले, ऐसा होना नहीं चाहिए। E स्टार A कीजिए कि A स्टार E कीजिए, आंसर सेम आना चाहिए। E की, E के लिए जो भी टर्म आता है वो सेम होना चाहिए, यहाँ पे तो सेम है ही नहीं, यानी ये ऑपरेशन का आइडेंटिटी एलिमेंट नहीं मिलेगा। ओके, चलो question number 2, A star B is equal to A square plus B square. कौन सा ऑपरेशन है? A square plus B square. कर लेते हैं भाई, पहले कम्यूटेटिव, तो टू स्टार थ्री तो टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square, two square plus three square यानी फोर प्लस नाइन थर्टीन हो जाएगा। अब इंटरचेंज करते हैं, थ्री स्टार टू, तो three square plus two square यानी नाइन प्लस फोर थर्टीन, दोनों के आंसर सेम है। Two star three is equal to three star two, that is a star is a commutative law. आपको यहाँ पे वो जो एक चीज लिखनी है, therefore A star B is equal to B star A, where for every, for every AB belongs to, for every AB belongs to Q. चलो अब एसोसिएटिव लॉ की बात करते हैं बच्चे लोग। तो associative two star three star four, two star three star four, तो टू और थ्री, टू का स्क्वायर प्लस थ्री का square, nine plus four thirteen, thirteen star four, तो थर्टीन का स्क्वायर प्लस फोर स्क्वायर यानी one hundred sixty nine plus sixteen, that is one hundred eighty five. अब यहाँ पे two star three star four, तो थ्री का square nine plus four twenty, four का square sixteen, sixteen plus nine twenty five. अब इन दोनों के बीच में मैं ऑपरेशन करता हूं, तो टू का स्क्वायर फोर, फाइव का स्क्वायर सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, इन दोनों का एडिशन करता हूं तो सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी नाइन आता है। तो भाई क्या हुआ, दोनों के आंसर अलग अलग हो गए भाई, यानी कि for every A B C belongs to Q, for every A B C belongs to Q, A star B star C is not equal to A star B star C, therefore star is not a associative law. Clear? चलो अब मैं सपोज करता हूं, let E is an identity element of star, A star E is equal to A, तो A square plus E square is equal to A, तो E square is equal to A minus A square. क्या हुआ, ए माइनस ए स्क्वायर। बच्चे लोग ये पॉसिबल ही नहीं है, कोई भी टर्म का स्क्वायर कभी नेगेटिव नहीं होगा, क्योंकि ए माइनस ए स्क्वायर, आप एक ही जगह पे नाइन रखो, nine minus eighty one, four रखो तो फोर माइनस सिक्सटीन, आंसर कैसा आएगा, माइनस में आएगा, है ना, यानी E square is a negative, it is not a possible.
Therefore this operation is not a have no identity element, यानी कि ये ऑपरेशन का आपको आइडेंटिटी नहीं मिलेगा। चलो अब question number 3, A star B is equal to A plus A B, A star B is equal to A plus A B. अब थ्री स्टार टू, तो three plus three into two यानी six, six plus three nine, and two star three तो two plus two into three six, six plus two eight. दोनों के आंसर कैसे हुए? अलग अलग हो गए भाई, बराबर। दोनों के आंसर अलग अलग हो गए। Two star three is not equal to three star two, that is A star B is not equal to B star A for every A B belongs to Q. Therefore star is not a commutative law. Clear? यानी A star B is equal to A plus A B ये ऑपरेशन में, अ, कम्यूटेटिव लॉ को सेटिस्फाई नहीं करता है। चलो अब एसोसिएटिव लॉ की बात करते हैं हम। तो एसोसिएटिव लॉ में two star three star four, वही अपनी मेथड, दो तीन चार, तो टू स्टार थ्री, तो इन दोनों के बीच में ऑपरेशन करेंगे तो आंसर क्या आएगा? एट आएगा। अब एट स्टार फोर, इन दोनों के बीच में ऑपरेशन कीजिए तो eight plus twelve, eight plus, गलत है, एट फोर ज़ा थर्टी टू होगा इधर, क्योंकि आपका ऑपरेशन क्या है, ए प्लस ए बी का है, A plus A into B, એટલે ये ए यानी एट प्लस ए बी यानी एट फोर ज़ा थर्टी टू, यानी कि इन दोनों का एडिशन होगा फोर्टी, यहाँ पे फोर्टी आएगा। अब two star three star four इन दोनों के बीच में तो थ्री प्लस ट्वेल्व फिफ्टीन, तो टू प्लस फिफ्टीन टू सा थर्टी यानी थर्टी टू। दोनों के आंसर अलग अलग है, डिफरेंट है, यानी कि two star three star four is not equal to two star Three star four for every A B C belongs to Q. Therefore star is not a by, uh, not associative law. चलो अब आइडेंटिटी एलिमेंट निकाल लेते बच्चे लोग। तो let E is an identity element of star, तो A star E is equal to A, therefore A plus A is equal to A. A सामने जाएगा तो A is equal to 0, A भी सामने जाएगा तो E is equal to 0। अब इंटरचेंज कर देते, E star A is equal to A, तो E plus A is equal to A, E common निकल जाएगा तो 1 plus A is equal to A, therefore E is equal to A upon 1 plus A. Therefore this operation has no identity element, यानी कि दोनों के आंसर कैसे आते हैं, अलग-अलग आते हैं, बराबर। दोनों के आंसर कैसे आते हैं, अलग-अलग, यानी कि this operation has no identity element. बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन इन लोगों ने थोड़े ज्यादा क्वेश्चन रखे हैं, कोई बात नहीं। को-, ऑपरेशन कोई भी होगा, टेक्स्ट बुक के बाहर का ऑपरेशन नहीं होता है ज्यादातर। A star B is equal to A minus B का होल स्क्वायर, टू स्टार थ्री तो टू माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस वन का square plus one, three star two तो थ्री माइनस टू का स्क्वायर वन, दोनों के आंसर सेम है। तो A star B is equal to B star A for every A B belongs to Q, यानी कि two star three is equal to three star two. Therefore this operation has, uh, is a commutative law, यानी कि ऑपरेशन कम्यूटेटिव लॉ को सेटिस्फाई करता है। क्लियर? चलो अब एसोसिएटिव लॉ की बात करते हैं। Associative law A star B star C, तो टू स्टार थ्री, तो टू स्टार थ्री का आंसर माइनस वन का स्क्वायर प्लस वन हो जाएगा। वन स्टार फोर यानी वन माइनस फोर का स्क्वायर माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन, अब ब्रैकेट को मैं इंटरचेंज करता हूँ, A star B star C, तो थ्री स्टार फोर उसका आंसर वन आएगा, टू स्टार वन तो वन का स्क्वायर वन ही होगा। दोनों में आंसर अलग अलग आए भाई, बराबर। तो A star B star C is not equal to A star B star C, therefore star is not associative law. चलो अब आइडेंटिटी एलिमेंट निकाल लेते हैं। Suppose E is an identity element of this operation. A star E is equal to A, therefore A minus E का whole square is equal to A, therefore A is equal to under root of A और E is equal to A minus root A हो जाएगा। <clears throat> और यहाँ पे E star A is equal to A यानी E माइनस ए का whole square is equal to A, therefore E minus A is equal to root A, और ये सामने चला गया तो इसमें प्लस आता है और इसमें माइनस आता है, यानी कि it is a not possible, this operation has no identity element. और दूसरी भी एक, एक बात बता दूं बच्चे लोग, ए माइनस ई का whole square is equal to A, अब ये ए की वैल्यू कुछ भी हो सकती है, नेगेटिव भी हो सकती है, पॉजिटिव भी हो सकती है। यदि नेगेटिव लेंगे हम तो, तो ये पॉसिबल ही नहीं है। तो आप यहां से भी कह सकते हो कि भाई ये ऑपरेशन का आइडेंटिटी एलिमेंट वैसे भी नहीं मिलने वाला है, है ना। चलो फिफ्थ नंबर का sum, A star B is equal to A B upon four, तो टू स्टार थ्री तो टू थ्री जा सिक्स अपॉन फोर, और यहाँ पे थ्री स्टार टू इंटरचेंज कर दिया तो थ्री टू जा सिक्स अपॉन फोर, तो दोनों के आंसर सेम हो गए। तो A star B is equal to B star है, therefore star is a commutative law. अब एसोसिएटिव लॉ की बात करते हैं मैं, एसोसिएटिव लॉ में वही अपना तो सिलसिला, two star three star four, तो टू स्टार थ्री तो six upon four, star four तो इन दोनों का मल्टीप्लाई अपॉन फोर, ऑपरेशन कैसा है, इन दोनों का मल्टीप्लाई अपॉन फोर तो क्या आएगा, फोर फोर कट हो जाएगा तो सिक्स अपॉन फोर ही आएगा ना। इसी तरह यहाँ पे देखो थ्री स्टार फोर तो ट्वेल्व अपॉन फोर, आपको लिखना है तो एक स्टेप लिखो इधर ज्यादा, तो two into twelve upon four upon four ऐसा, तो ये फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व बराबर, तो two into three upon four यानी सिक्स अपॉन फोर, तो दोनों के आंसर कैसे हो जाते हैं, इक्वल हो जाते हैं, बराबर। मालूम पड़ा ना बच्चे लोग।
ये यहाँ से फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, थ्री टू ज़ा सिक्स अपॉन फोर, और इसका भी आंसर सिक्स अपॉन फोर है। दोनों के आंसर इक्वल है, बराबर। Therefore star is associative law. चलो अब आइडेंटिटी एलिमेंट देख लेते हैं। Suppose E is an identity element of star, तो A star E is equal to A, A E upon four is equal to A, A A cut हो जाएगा तो E is equal to four. अब इसको इंटरचेंज करते हैं, E star A is equal to A, तो A E E A upon four, तो ए is equal, देखो ये पहली बार हुआ कि इसमें दोनों के आंसर सेम आए, यानी कि ये ऑपरेशन एज आइडेंटिटी एलिमेंट कौन सा हुआ, फोर, यानी कि ये ऑपरेशन का आपको आइडेंटिटी एलिमेंट मिलता था, बाकी के अभी तक तो नहीं मिला किसी का। चलो सिक्स नंबर का sum, A star B is equal to A B square, two star three, two star three A B square, यानी थ्री का स्क्वायर नाइन टू ज़ा एटीन, थ्री स्टार टू तो थ्री इंटू टू का स्क्वायर फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व, यानी कि दोनों के आंसर कैसे हो गए भाई, अलग अलग हुए ना। तो it is star is not a commutative law, associative law. यहाँ पे ये लिख देते for every A B belongs to Q, two star three star four, तो थ्री स्टार फोर का आंसर फोर्टी एट आता है, टू स्टार फोर्टी एट तो उसका answer four thousand six hundred eight आता है इसके according. Two two star three star four, nine two ज़ा एटीन, एटीन स्टार फोर तो टू हंड्रेड एटी एट आएगा। आपको करना हो तो कर सकते हो, एटीन मल्टीप्लाई ऑफ फोर का स्क्वायर यानी कि एट मल्टीप्लाई सिक्सटीन तो टू हंड्रेड एटी एट। चलो बच्चे लोग तब आइडेंटिटी एलिमेंट निकाल लेते। कॉम्पिटिटिव लॉ को भी सेटिस्फाई नहीं किया इसने, एसोसिएटिव लॉ को भी उसने सेटिस्फाई नहीं किया, दोनों के आंसर अलग अलग हो गए, यानी कि associative star is not associative law. चलो अब आइडेंटिटी एलिमेंट लेते हैं। Suppose E is identity element of star, तो A star E is equal to A, therefore A square is equal to A, A A cut हो जाएगा तो E square is equal to one, therefore E is equal to one.
अब यहाँ पे देखते हैं इंटरचेंज करके E star A is equal to A, तो E A square is equal to A, दोनों तरफ से एक एक ई कट हो जाएगा, तो E is equal to one upon A. इसमें ई की value E is equal to कितना आता है, वन अपॉन ए, और इसमें E is equal to one आता है, दोनों के आंसर अलग अलग है। Therefore star has no identity element. Clear? तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन और टेन। नाइन और टेन दोनों क्वेश्चन मैंने साथ में ही लिए हैं, बराबर। दोनों के अंदर कम्यूटेटिव लॉ, एसोसिएटिव लॉ और आइडेंटिटी एलिमेंट ही निकालने के थे। ओके, तो बच्चे लोग आज हम यहाँ तक रखते हैं। आप इतना वीडियो आप अच्छी तरह से देखो, अच्छी तरह से समझो। तो एक्सरसाइज 1.4 के 1 से 10 तक के क्वेश्चन की आज हमने बात की। 1 से 10 नहीं, वैसे तो 6 से 10, लेकिन आगे की बात हमने आगे की थी। तो इतनी पीडीएफ अच्छी तरह से लिखो, 2 टाइम्स 3 टाइम्स उसकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस कीजिए। यदि नहीं मालूम पड़ता है तो आप मुझे पर्सनली कांटेक्ट कर सकते हो, बराबर, या तो हम लाइव मीटिंग जब करते हैं तब आप मुझे बता सकते हो। लेकिन उसके लिए आपको पहले अच्छी तरह से 2 से 3 बार वीडियो देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, पीडीएफ लिखनी पड़ेगी, तब आपको मालूम पड़ेगा। फिर भी नहीं मालूम पड़ता है तो बाकी तो हम बैठे ही है, हम आपके लिए तो बैठे हैं बच्चे लोग, बराबर। तो अच्छी तरह से होमवर्क करना, अपना ख्याल रखना, अपने परिवार का भी ख्याल रखना। Okay student, bye.